हेलो दोस्तों, जय हिंद। स्वागत है आप सभी का एक बार फिर आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Border Security Force recruitment 2022 के बारे में, जिसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। साथ ही साथ इसके ऑनलाइन आवेदन शुरू हो गए हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं age limit, salary, syllabus, exam pattern और कौन से कैंडिडेट के लिए कितने पदों में Vacancy दी गई है और कौन से कैंडिडेट के लिए कितने वर्ष की छूट दी गई है, आपकी एप्लीकेशन फ़ीस क्या लगेगी, क्या आपकी हाइट, क्या आपका वेट होगा। इस वीडियो में हम ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो अगर आप इस जॉब से जुड़ी पूरी जानकारी लेना चाहते हैं तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, तभी आपके सारे डाउट क्लियर हो पाएंगे। और साल 2022 में आने वाली सभी भर्ती का नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। इस वीडियो में हम ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं, तो आप वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, तभी आपके सारे डाउट क्लियर हो पाएंगे। इस वीडियो में हम फिजिकल टेस्ट आपका क्या रहेगा, इसमें ऑफिशियल वेबसाइट से पूरी जानकारी आपको मिलेगी। तो फ्रेंड्स, आप वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। टोटल Vacancy की बात करेंगे, 20 पदों में ये Vacancy निकाली गई है। पोस्ट नेम की बात करेंगे, असिस्टेंट कमांडेंट और असिस्टेंट सर्जन के लिए पोस्ट दी गई है। बात करें हम पोस्ट नेम की, तो वेटनरी असिस्टेंट सर्जन और assistant commandant, male and female. सबसे बड़ा क्वेश्चन होता है कि क्या मेल और फीमेल कौन अप्लाई कर सकता है। तो फ्रेंड्स, मेल एंड फीमेल यानी कि महिला और पुरुष दोनों कैंडिडेट इस भर्ती के लिए आवेदन कर पाएंगे। यहाँ पे जो पोस्ट दी गई है, 20 पोस्ट दी गई, यहाँ पे यूआर कैंडिडेट के लिए 11 पोस्ट दी गई है और एससी के लिए 4, ओबीसी कैंडिडेट के लिए 3, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए यहाँ पे 2 पोस्ट दी गई है। वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं अप्लाई मोड की। तो क्या आप, आप इस भर्ती के लिए आवेदन कैसे कर पाएंगे? तो आप ऑनलाइन तरीके से इस भर्ती के लिए आवेदन कर पाएंगे। कौन कौन अप्लाई कर सकता है? ये ऑल इंडिया जॉब होने वाली है। मेल एंड फीमेल दोनों कैंडिडेट इस भर्ती में आवेदन कर सकते हैं। जो आपका job location and exam centre रहेगा, भारत के किसी भी राज्य पे आपका दिया जा सकता है। बात करें हम अगर सैलरी डिटेल की, आपको बीएसएफ असिस्टेंट कमांडेंट के लिए जो सैलरी मिलने वाली है छप्पन हज़ार सौ रुपये से लेकर के एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ आपकी इनकम होने वाली है। एप्लीकेशन फॉर्म फीस की बात करेंगे, UR, general, OBC, other state के कैंडिडेट के लिए जो एप्लीकेशन फीस लगेगी सौ रुपये फीस लगने वाली है। और SC ST female candidate के लिए जो ये फीस लगेगी बिल्कुल फ्री होने वाली है। आप debit card, credit card, net banking से इसका पे कर सकते हैं। बात कर लेते हैं हम एज लिमिट की, जो आपकी एज लिमिट रखी गई है। फ्रेंड्स, यदि आपकी आयु 18 से लेकर के 30 वर्ष है तो आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर पाएंगे। ओबीसी कैंडिडेट के लिए एज लिमिट बढ़ा करके 18 से 33 वर्ष की गई है और एससी एसटी कैंडिडेट के लिए एज लिमिट बढ़ा करके 18 से 35 वर्ष की गई है। और जो आपकी एज मान्य रहेगी 9 जनवरी 2023 तक मान्य रहेगी। एज रिलैक्सेशन की बात करेंगे और एससी एसटी कैंडिडेट के लिए गवर्नमेंट रूल रेगुलेशन के हिसाब से छूट दी जाएगी, यानी कि एससी एसटी कैंडिडेट के लिए 5 वर्ष की और ओबीसी कैंडिडेट के लिए 3 वर्ष की छूट दी गई है। वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं फिजिकल टेस्ट डिटेल की। For male and female candidate के लिए क्या रहने चाहिए, तो मेल कैंडिडेट के लिए एक सौ अंठावन सेंटीमीटर हाइट होनी अनिवार्य है और फीमेल कैंडिडेट के लिए 142 सेंटीमीटर हाइट होनी अनिवार्य है। और फ्रेंड्स जो नॉर्थ इंडिया जोन के कैंडिडेट आते हैं वो मेल कैंडिडेट में एक सौ बावन सेंटीमीटर और फीमेल कैंडिडेट के लिए 140 सेंटीमीटर हाइट होनी अनिवार्य है। रनिंग टेस्ट की बात करेंगे, 1600 किलोमीटर 1.6 किलोमीटर आपको 7 मिनट 30 सेकंड का आपको समय दिया जाएगा। अब बात कर लेते हैं कि आप ऑनलाइन तरीके से आवेदन करते हैं तो क्या डॉक्यूमेंट आपके पास होना चाहिए। Photo and signature, light colour background photo होनी चाहिए, education certificate, eight tenth pass, domicile certificate, caste certificate और आधार कार्ड आपकी आईडी प्रूफ के लिए फ्रेंड्स होना चाहिए। वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं आपका सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा। रिटर्न एग्जाम होगा, डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन किया जाएगा, इंटरव्यू, फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी और इसी के आधार पे आपकी जॉब लगने वाली है। अब बात कर लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो सिंपली 10th पास कैंडिडेट इस भर्ती के लिए आवेदन कर पाएंगे। इंपॉर्टेंट डेट की बात करेंगे तो फ्रेंड्स इसके ऑनलाइन आवेदन शुरू हो गए हैं और लास्ट डेट की बात करें 9 जनवरी 2023 बताई गई है। तो फ्रेंड्स वीडियो में दी गई जानकारी यदि आपके काम की लगे तो वीडियो को एक लाइक जरूर करिएगा और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, क्योंकि जॉब से जुड़ी डेली नई नई अपडेट आपके लिए लाते रहते हैं। आज के बस लिए इतना ही, मिलते हैं एक नए नोटिफिकेशन के।